हमारे होसलों की ताकत मत ना पिये साहब, राजस्थान के लिए हम अपना खून भी बहा देगे, तुम भी चलो इस सफर में अगर मेरे साथ विकास की घंगा हम घर घर बहा देगे सबका साथ सबका विकास जहां से अपने शुरू किया, टिकाओ, समावेशी, साम्यक विकास, खुशाल राजस्थान, खुशाल राजस्थानी, खुशाल राजस्थान, that was the idea, अब उसको सामने रखके हमने ये बजट बनाने की कोशिश की, पहले से जिलाद एक्षों से बात कर ली थी, तो जिलों की क्या-क्या मुसीबते हैं, उनको हमने एकटा करने की कोशिश की, और दूसरे साइड में विवस्था को किस तरीके से बसाया जाए, वो भी ध्यान में लेने की कोशिश मेंने की, कि राजस्थान भी इस दाइरे में आके और मने प्रथम पंक्ती में खड़ा हो जाए, मैं बार बार आप लोगों से इसलिए ये कहते हूं कि इस वेरी इंपोर्टन्ट, कि निवेश राजस्थान में आए, निवेश आने का मतलब ये है, कनेक्शन इंटनेशनल, रवी प्रिकास जी अलवर से है, नमस्कार, पताईए रवी जी क्या कहना चाह रहे हैं, हाँ, सर मैं कहना चाह रहा हूं, यहां भी जोटार सर जी बैटे हैं, कि मैं अलवर से हूं, यानि के सरकार में जो बोशनाई करी, जो हमारे यहां एक मिनी सच्वाले बनना था, उसका काम बाधित हो गया केवल सरकार बदलने से, और जहां तक रोजगारों की बाते हैं, जो कोंगरेस के टाइम में जो नियुक्तिया निकाली गई थी और रकनी की तुटी, नायले की तुटी करने जो अलजरें थी यह अप्ता उनको सुल जा नहीं पाएं, और ऐसी बिडंबना बेरोजगारों के सामने खड़ी कर दिये कि यह तीसरे बज़गारों के बड़ी अगली बार और बहतर की उमीद कर रहे हैं, तुलकुल उमीद कर रहे हैं, तुसरे में बज़गारों के विकल्प इतने नजर नहीं आए, वो सकता है कि आपने पांच लाख नोक्रियां की बात करके रोजगार दिये हो और 88,000 नोक्रिया दी, लेकिन वो क्या जो पहले से इ अगर आप देखेंगे हमारे बजट को तो जब जब भी मुख्यमंतरी जी का बजट पहले पिछले बजट के अंदर भी मुख्यमंतरी जो युवाओं को लेकि रोजगार के लिए चिंतिती वह आज भी हैं, और कई बार मुख्यमंतरी जी ने सधन में भी ये बात कही, कि ज आज भी आप लोगों ने पुराणी जो नियुक्तिया जित आप ये बताई आपके कारेकाल के समय आपने कितना रोजगार दिया हमने जो वादा किया उसके अंदर रोजगार दिया हमने आप ये बता दो मुख्यमंदरी जी क्या बताएंगी कहा कहां दिया बताएंगे बिल्कुल बताएंगे हम आईए बैटिये हमारे साथ अब क्या समय है अब आप सरकार सब को रोजगार देगे समय नहीं है सरकार ये सवा लाग करोड रुपया डिस्ट्रिबूट कर रही है बजट का जो आउटले है इसमें जो रोजगार पैदा होंगे अपने आप दूडिया जब मार्केट एकॉनमी के आपन बात करते हैं तो सरकार कितनों को रोजगार देगे कितनों को कर ले गया आप अपने आप सवा लाग करोड रुपया कम अमोंट नहीं होता है ये प्रैक्टिकल अप्रोच हुई लेकिन जो वादे हैं सुरा संकल्प की बात होई उस पर टार्गिट नहीं करना चाहिए बूल जाना चाहिए जब प्री आपने सब्सक्राइब करने काम है ये बहुत महत्वा कांशी योजना है क्योंकि हमारे पंदरा परसेंट होगी हाईर एडूकेशन में होगी सब्सक्राइब करना है जो अपने काम धंदी शुरू कर सके तो ऐसे ट्रेड इस बजट में भुजड़ा की है सेंट्र कौर्मेंट ने भी बहुत ज्यादा इस्किल डवलमेंट पर जोड़ दे रही है और उसी के अंग्रूप मेरे को लगता है उससे युवाओं को जैसे ट होना है तो उसको दिशा में सरकार ने टोकुमेंट है जिसमें टोटल एंपलोई बताए गए करमचारों की संक्या करीब करीब 10 लाग है जितने पुब्लिक सर्कार के बिलाके और इस पे जो खर्चा होता है 32,000 रुपया पर मंथ एक एवरेज सरकारी एंपलोई पर सरकार ब को भी सस्टेनेबल हो इनी सकते हैं मैं आप से वही कह रहा हूं साब रोजगार की बात है ना जो केंदर सरकार ने भी और जो इस राष्टान सरकार ने भी जो इस बजट में रिफ्लेक्ट हुआ है इसकिल डवलमेंट के जो युनसी बनाने की बात कर रहें तर लेकिन इसी बात कर रहें लेकिन उन गोश्णाओं पर अमल कब तक कर पाएंगे आपने शुरुआत में कहा संकल पत्र में कहा सिंगल विंडो सिस्ट्रम लाएंगे और तीसरे वजट में जाकर यह बात हो रही ह है यह जो लाल फीता शाहिए जो हर्डल से हैं जो हमारी सरकारी हर्डल से हैं आज जो इंडूस्ट्रिस आते हैं वह यहां से परेशान होके जा रहे थे यह लगातार बहुत सालों की बात हैं लेकिन अगर इसको कोई प्रभावी योज़ना यह सुद्री मैं चुरू में कहा कि बजट का जो रिफ्लेक्शन है वो लोग में उससे पहले की बात करूंगा निवेश की बात करूंगा दो दर्श्कों की बात करूंगा दो अच्रा जी की पास आउंगा वह सवाल लेकिन मैं रोकना चाहरा हूं सक्षिन साहब आपको कृष्णा जी है जैपूर्चे और व लेकर मैं बात करना चाहता हूं पानी बिजली और इंफ्रस्ट्रेक्चर यह किसी भी निवेश को लाने के लिए गराज़े में बुनियादी सुविधाओं की जरूरत होती है क्या मुक्यमंतरी वसंदर राज़े इस बजट के जरीए आपको लगता है बुनियादी पानी में इन्होंने केवल नो परियोजने चालू रखने की बात किया है तेबीस में से अब आप देखिए एक भी तीन साल में इन्होंने कौन सा प्रोजेक्ट लाए पानी के लिए यह नहीं ले पाए सड़क के लिए कह रहे थे कि बीस अजार देंगे फिर दूसरे बज़ 2015 अगस्त 2015 तक का जबाब आया है कि हमने एन्हाई में या MDR में या स्टेट हाइवे में एक भी पीपी प्रोजेक्ट अभी सेलेक्ट नहीं किया है अब हम दस हजार किलोमेटर सड़कों के लिए मलेसिया की कमपनी से बात कर रहे हैं यह इनकी आज दिसंबर तक की फरवरी कि बजट आया तब तक की इस्तिति है आप बताइए जब दो बजटों में आप इपीपी मोड़ बे 20,000 और 10,000 किलोमेटर सड़की बात कर रहे हैं आप एक किलोमेटर बना नहीं पा रहे हैं पानी की एक प्रियोजना आपने हमारे सिक्कर में कुमाराम लिप्ट प्रियोज प्रियोजना ती और जो कि दोनों को कलब करके और 2000 किलोमेटर की बात किये आप देखिए एक विदानसवाक дос शेतर में 10 किलोमेटर दो साल में गोरवपत और मिसिंग लिंग्स बढ़ेंगी तो अब समझे कितनी बढ़ेंगी और जो मिसिंग लिग तो साल की ती आप रहे है एक विदान्स वाक्षेतर में दोनों कलब है, आप पढ़िये, मेरी कौन सी चुनसी में पिछले दिनों हुगा है, वो अलग बात है, आप मेरे जिले की कौन सी चुनसी में आपने कहा हुआ, आज की बजट में जो गोशना की है, दो जार किलो मेटर की, उसके इसाब से दो साल में 10 किलो मेटर सड़क दूनों को मिलाकर किया, तीन साल का रोड मेप दिया और कहा कि आज एक्चुल में जो गोरोपत का रिजल्ट गाउन आज आगामी वर्ष में दोजार और ग्राम पचाहिज मुख्यालें पर ग्रामी गोरोपत एंवं मिसिंग लिंग सडकों का निर्मान प्रारम किया जाएगा आप पढ़ लिया मैंने यही तुम मैं और नहीं को मिला करें सब्सक्राइब गोरोपत की किती उसमें कट्रोंती करके मिसिंग लिंग को भी साथ जोड़ दिया और इसका पुरानी गोष्णाओं को ही नया आपनी जामा देने की कोशिश है विल्कुल ऐसको नहीं है इन्होंने गोरोपत की किती उसमें कट्रोंती करके मिसिंग लिंग को भी साथ जोड़ दिया और इसका कारण है पर दो हजार ग्राम पंचायत मुख्याले जिसलिए केंदर इनको पैसा कम देगा इसलिए इन्हों ने इसमें कर दिया और यह स्टेट को नुक्साद हो गया कर दो हजार एक सो ब्यासी मिसिंग लिंग है और दो हजार गौरोपत वह पहले का दो हजार आज दिये जाएंगे निवेश को लेकर जो बुनियादी ज़रूरत है उन पर क्या इस बजट में खयाल रखना हुए चोटा सब्सक्राइब यह बजट राजिस्तान की इंफ्रास्ट्रक्चर को खड़ा करने का बजट है आने वाले तीन साल में इस तरीके से राजिस्तान विकास के पतपद और आगे बढ़े उसके लिए जो इंफ्रास्रक्चर की जरुवत है उसको लेकर इस बजट के अंदर बहुत ही अच्छी ग करना इसके बारे में भी इस बजट के अंदर प्राउधान रखा गया अच्छा बजट लिया विकास उन्मिक बजट है वहिलाओं के लिए हर वर्ग के लिए इस पेंदर कुछ ना कुछ ने और विजली की जो हालत पूरवर्थी सरकार में करती थी उस पूरे सिस्टम को सु तुम भी बहा देगे तुम भी चलो इस सफर में अगर मेरे साथ विकास की घंगा हम घर घर बहा देगे कर दो